हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो आज की हमारी जो class है वो है class 10th स्टूडेंट्स के लिए, और आज से हम हमारी क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम सबसे पहला चैप्टर आपका maths का जो है, सबसे पहली यूनिट जो है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहली यूनिट जो है आपकी मित्र वो है रियल नंबर। सबसे पहला चैप्टर आपके पास जो आ रहा है वो है रियल नंबर। हिंदी में इसका नाम होता है वास्तविक संख्याएं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे रियल नंबर्स, वास्तविक संख्याएं, रियल नंबर्स, वास्तविक संख्याएं। चैप्टर नंबर फर्स्ट maths का class 10th, रियल नंबर, वास्तविक संख्याएं। इस वीडियो के एंड में, वीडियो के एंड में आपको यूट्यूब पर अगर आप class देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो का पूरा नोट्स, पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएगा। और अभी तक आपने अगर हमारा Udaan digital app download नहीं किया है तो आप Udaan digital app play store से डाउनलोड कर लें। वहां पर आपको complete video course, complete notes, test, previous five year question paper सभी अवेलेबल होगा। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं और डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में, जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर लिखा है बेटा नंबर्स। तो हम लोग एक रियल नंबर उठा लेते हैं रेंडमली, और मेरा जो पसंदीदा नंबर है फिलहाल वो है 15। मैंने एक नंबर लिया 15, और इस 15 का हमने क्या कर डाला, ऑपरेशन कर डाला। और ऑपरेशन करके हमने ये देखा, हमने ये देखा कि ये जो 15 है वो किन किन नंबरों से डिवाइड होता है। तो 15 इज डिविजिबल बाय, 15 इज डिविजिबल बाय, आप मुझे बताएं 15 किससे किससे डिवाइड होता है, आप खुद बताएं ऐसे कौन कौन से नंबर हैं जिनसे 15 कंप्लीटली डिविजिबल है, पूरा पूरा डिवाइड होता है। तो आप कहेंगे सर 15 कंप्लीटली डिविजिबल होता है 1 से, 3 से, 5 से एंड 15 से। ये चार फैक्टर हैं, ये चार फैक्टर हैं जिससे 15 पूरा पूरा क्या होता है, डिवाइड होता है। तो हम लोग कहेंगे सर 15 के टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हैं, चार है, और यही कहलाते हैं नंबर ऑफ फैक्टर्स। ये क्या कहलाते हैं, फैक्टर्स ऑफ 15। इनको हम कहते हैं फैक्टर्स ऑफ 15। तो आप लोग एक बात समझ चुके हैं सर, किसी भी नंबर के अगर हमें फैक्टर फाइंड करना है तो फैक्टर का मतलब होता है ऐसे नंबर जो उस नंबर को कंप्लीटली डिवाइड कर सकते हैं, ये सारे कहलाते हैं इसके फैक्टर। बोलो हाँ या ना। गुणनखंड बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं फैक्टर, टुकड़े। अपनी भाषा में अगर हम बात करें तो हम लोग इनको टुकड़े कहते हैं। 15 के गुणनखंड कितने हैं, ये रहे, और ये कितने हैं टोटल, चार फैक्टर हैं सर, 15 के चार फैक्टर है। उम्मीद है आपको ये समझ आया व्हाट इज फैक्टर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और हम, हम लोग डिस्कस करते हैं। हम फैक्टर समझ चुके हैं, अब हम लोग बात करते हैं। मैं यहाँ पर कुछ रैंडम नंबर लिख रहा हूं, मैं यहाँ पर कुछ नंबर रैंडमली लिख रहा हूं। मैंने लिखा 2, ठीक है, मैंने लिखा 3, है ना, मैंने लिखा 5, मैंने लिखा सेवन, मैंने लिखा नाइन, नाइन नहीं, मैंने लिखा इलेवन, मैंने लिखा थर्टीन। यार दोस्त जरा ध्यान से बोर्ड पर देखो, मैंने कौन कौन से नंबर लिखे हैं। मैंने कुछ नंबर बोर्ड पर लिखे हैं, बाकी छोड़ दिए हैं। तो क्यों मैंने ये नंबर लिखे हैं, क्यों बाकी सारे छोड़ दिए हैं, इस बात को बड़े ध्यान समझना। मैंने ये नंबर क्यों लिखे हैं, क्योंकि ये नंबर ऐसे नंबर हैं, ये नंबर ऐसे नंबर हैं जो केवल एक से डिवाइड होते हैं और खुद से डिवाइड होते हैं। सर ये ऐसे नंबर हैं जो केवल किससे डिवाइड होते हैं, एक से और खुद से। इन नंबरों में केवल भाग किसका जाता है, इन नंबरों में भाग जाएगा केवल एक का और खुद का। मेरी बात को बड़े ध्यान समझना, मैं क्या कहना चाह रहा हूं मित्र। मैं कह रहा हूं दोस्त, दो जो है, तीन जो है, पांच जो है, सात जो है, ग्यारह जो है, तेरह जो है, ये सारे नंबर ऐसे नंबर हैं जो केवल एक से डिवाइड होंगे और खुद से डिवाइड होंगे। कहने का मतलब ये सारे के सारे जो नंबर हैं, ये सारे नंबर जो है ना बेटा, ये तुम जैसे नंबर हैं। तुम जैसे से क्या मतलब है मेरा, ये सारे नंबर तुम जैसे हैं। तुम जैसे मतलब जिनको दुनिया में कोई हरा नहीं सकता। आप लोगों को हराने वाले केवल दो ही लोग हैं, एक तो आप खुद और दूसरा भगवान। दो ही लोग आपको हरा सकते हैं और कोई नहीं हरा सकता है। तो आप ऐसे समझो कि ये तुम जैसे नंबर हैं जो किसी से नहीं हारते हैं, किसी से डिवाइड नहीं होते हैं। केवल किससे डिवाइड होते हैं, एक तो खुद से और एक भगवान से, यूनिवर्सल एक से, ठीक है। एक मतलब भगवान, दो मतलब तुम खुद, ठीक है। तो ये तुम जैसे नंबर को ही हम क्या कहते हैं mathematics में, हम कहते हैं सर ये प्राइम नंबर है। कौन से नंबर है, प्राइम नंबर्स। ये कौन से नंबर से है साहब, प्राइम नंबर्स। तो प्राइम नंबर्स जो होते हैं उनको केवल कौन हरा सकता है, या तो भगवान हरा दे या खुद, या तो इसको भगवान हरा दे या ये खुद हार मान ले, या तो इसको भगवान हरा दे या ये खुद हार मान ले, या तो इसको भगवान हरा दे या ये खुद हार मान ले। इलेवन को भी भगवान हरा सकता है और वो खुद हार मान ले, थर्टीन को भी भगवान हरा सकता है, वो खुद हार मान ले। तो हमने ये देखा कि ये वो नंबर हैं जिनको केवल दो ही लोग हरा सकते हैं, एक तो एक और दूसरा वो खुद हार मान ले। बोलो हाँ या ना, यहां तक कोई डाउट आपको? बिल्कुल नहीं। अब थोड़ा सा प्रीवियस चलो देखो सर, किसी नंबर को डिवाइड करने वाले जो नंबर होते हैं वो फैक्टर कहलाते हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि ये ये दोनों इसके फैक्टर हैं, ये दोनों इसके फैक्टर हैं, ये दोनों इसके फैक्टर हैं, ये दोनों इसके फैक्टर हैं? मतलब प्राइम नंबर जो होते हैं उनके केवल कितने फैक्टर होते हैं, दो ही फैक्टर होते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं numbers which have only two factor, हम लोग कह सकते हैं numbers which have only two factor, हम लोग ये कह सकते हैं numbers which have only two factor. Sir ऐसे नंबर जिसके केवल कितने गुणनखंड होते हैं, जिसके केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं सर प्राइम नंबर्स। तो हम लिख सकते हैं, डेफिनेशन लिख सकते हैं, numbers numbers which have which have ओनली साहब, ओनली, ना दो से कम ना दो से ज्यादा, विच है ओनली टू फैक्टर्स। दुनिया के ऐसे नंबर जिनके केवल दो ही फैक्टर होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? प्राइम नंबर कहते हैं। क्या कहते हैं? Prime number. उम्मीद है आपको ये बात समझ मेरी आई होगी कि व्हाट इज प्राइम नंबर। ठीक है, प्राइम नंबर क्या होते हैं एक बार रिपीट करो जरा। सर ऐसे नंबर जिसके केवल दो ही फैक्टर होते हैं, और वो दो कौन से हैं? एक तो भगवान मतलब एक, और एक वो खुद। ठीक है, तो इनको हम कहते हैं प्राइम नंबर। अब हम अगर बात करें, हमने सीखा फैक्टर क्या होते हैं, हमने सीखा प्राइम फैक्टर क्या होते हैं, प्राइम नंबर क्या होते हैं। अब हम बात कर रहे हैं what is, what is prime factor, what is prime factor. तो आप देखेंगे कि थोड़ी देर पहले हमने एक नंबर लिया था पंद्रह, तो ये चारों पंद्रह के फैक्टर हैं, पर इन चारों में से प्राइम नंबर कौन से जरा देखो। सर ये एक प्राइम नंबर है और एक प्राइम नंबर ये है, ये दोनों प्राइम नंबर है, बाकी प्राइम नंबर नहीं है। चलिए, तो अगर हम पंद्रह के प्राइम फैक्टर देखें तो क्या होंगे? तीन और पांच। थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेते हैं, जल्दबाजी नहीं करते हैं। मैंने आपको बताया ये प्राइम नंबर कहलाते हैं। अब हम लोग देखते हैं सर ऐसे नंबर जो तुम जैसे होते हैं, तुम जैसे मतलब जो किसी से नहीं हारते दुनिया में, केवल तुम्हें कौन हरा सकता है? या तो भगवान तुम्हें हरा दे या तुम खुद हार मान लो। तो ऐसे नंबर हम प्राइम कहते हैं, और ऐसे तुम हो मतलब तुम जैसे नंबर प्राइम कहलाते हैं और हम जैसे कंपोजिट कहलाते हैं। हम जैसे मतलब समझना क्या। अब हम बात कर रहे हैं कौन से नंबरों की, हम बात कर रहे हैं हम जैसे नंबरों की। ठीक है, हम बात कर रहे हैं साहब हम जैसे नंबरों की। तो अब ये हम जैसे नंबर क्या है, जरा बात को समझो। ये हम जैसे नंबर क्या है? अगर मैं यहां पर लिखूं, यहां पर जो नंबर मैंने छोड़ दिए हैं उनको हम यहां लिखते हैं। मैंने कौन सा नंबर छोड़ दिया सर? फोर। मैंने कौन सा छोड़ दिया सर? सिक्स। मैंने और कौन सा नंबर छोड़ दिया सर? एट। मैंने छोड़ दिया नाइन, मैंने छोड़ दिया टेन, है ना। तो ये वो नंबर है, ये वो नंबर है जिनको भगवान तो हरा ही सकता है, क्योंकि भगवान चाहे कोई भी हो किसी को भी हरा सकता है, चाहे वो आप हो चाहे मैं हूं, हम सबको भगवान हरा सकता है। मतलब एक एक ऐसा नंबर है जो किसी को भी डिवाइड कर सकता है। एक, एक जो है वो सबका फैक्टर है, वन जो है वो सबका फैक्टर है। ठीक है, तो वन, और खुद अगर आदमी मरना चाहे, खुद आत्महत्या करना चाहे तो वो कर ही सकता है, उसको कोई रोक ही नहीं सकता। तो हम लोगों को, चाहे वो कंपोजिट हो चाहे प्राइम हो, सबको हराने वाले दो लोग तो कंपलसरी, एक तो भगवान हरा सकता है और खुद हार मान ले, है ना। पर जिनको केवल भगवान हरा सकता है और वो खुद हार मान ले, ऐसे प्राइम कहलाते। केवल भगवान और खुद, बाकी कोई उनको हरा नहीं सकता। ठीक है, किसी की औकात नहीं कि इनको और हरा दे या डिवाइड कर दे। पर ये वो नंबर है जिनको भगवान भी हरा सकता है, वो खुद भी हार मान लेते हैं, और कोई और भी है जिनको हरा सकता है। ठीक है, ये परिवार के सामने झुक जाते हैं। एक दो चार, मतलब चार को डिवाइड करने वाले नंबर कितने हैं? तीन हैं। ऐसे ही छह को डिवाइड करने वाले नंबर कितने हैं सर? छह एक से भी डिवाइड होगा, दो से भी डिवाइड होगा, तीन से भी कंप्लीटली डिवाइड होगा और छह से भी, मतलब छह के चार फैक्टर हैं। ऐसे ही हम अगर आठ की बात करें तो आठ एक से डिवाइड होगा, दो से होगा, चार से होगा और आठ से होगा। बोलो हाँ या ना।
इतने नंबरों से ये डिवाइड हो रहा है। ऐसे ही अगर हम नौ की बात करें तो भाई साहब जो नौ है ना, नौ किन से किन से डिवाइड होगा? तो सर नौ जो है एक से हार जाएगा, तीन से भी हार जाएगा और नौ से भी हार जाएगा। तो ये वो नंबर है, ये वो नंबर है जिनके दो से ज्यादा फैक्टर हैं, है ना। तो हम लोगों ने क्या कहा, हम लोगों ने कहा विच हैव ओनली, ऐसे नंबर जिसके केवल कितने फैक्टर होते हैं, ऐसे नंबर जिसके केवल दो फैक्टर होते हैं, which have only two factor, which have only two factor. जरा यहां पर देखो, numbers which have only two factor, जिसके केवल दो फैक्टर होते हैं वो क्या कहलाते हैं सर, वो कहलाते हैं प्राइम। और यहां पर हम देख रहे हैं इसके कितने फैक्टर हैं सर, तीन है, चार है, चार है, तीन है, मतलब दो से ज्यादा फैक्टर। तो हम लोग कह सकते हैं numbers which have more than two factor, more than two factor. ये जो हम जैसे हैं इनको इंग्लिश में कहते हैं कंपोजिट नंबर। क्या बोलते हैं साहब, कंपोजिट। ठीक है, तो कंपोजिट नंबर क्या कहलाएंगे, अगर हम डेफिनेशन लिखना चाहें तो हम क्या लिख सकते हैं, numbers, numbers which have, which have, which have more than two factor, which have more than two factor, ऐसे नंबर जिसके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं। यहां पर केवल दो ही फैक्टर होते हैं, ना दो से कम ना दो से ज्यादा। यहां पर दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, इनको हम बोलते हैं कंपोजिट नंबर। क्या तुम्हें यह बात क्लियर हुई? इनको हम कहते हैं कंपोजिट नंबर। अब एक और नंबर है साहब, एक और नंबर है दुनिया में जिसको हम क्या कहते हैं, ना तो वो कंपोजिट है ना तो वो प्राइम है। ठीक है, कैसे? दुनिया में एक नंबर है एक, दुनिया में एक नंबर है एक, और एक दुनिया का एकमात्र ऐसा नंबर है जो ना तो प्राइम है, neither prime, neither prime nor composite, nor composite. एक एक ऐसा नंबर है दुनिया में जो ना तो प्राइम है ना तो कंपोजिट है। ऐसा क्यों, बात को समझना, स्क्रीन पर सारी कहानी क्लियर छपी हुई है। नंबर होते हैं तुम जैसे, मतलब ऐसे नंबर जिसके केवल दो ही फैक्टर हो, तुम्हें केवल दो ही लोग हरा सकते हैं, या तो आप खुद हार मान लो या तुम्हें भगवान हरा दे। एक होता है हम जैसे, मतलब कंपोजिट, हम भगवान से भी हार सकते हैं, हम खुद भी हार मान सकते हैं, और हमें कोई और भी है जो हमें हरा सकता है। ठीक है, तो ऐसे नंबर जिनके केवल दो ही फैक्टर हों, एक तो भगवान और एक वो खुद, तो उनको हम कहते हैं प्राइम नंबर। सर ऐसे नंबर जिनके दो से ज्यादा फैक्टर हों, इसका मतलब वो कंपोजिट है। पर सर ये एक ऐसा नंबर है, ये दुनिया में एक ऐसा नंबर है जिसका केवल एक ही फैक्टर होता है और वो वो खुद ही होता है, दो फैक्टर भी नहीं होते। अगर दो फैक्टर होते तो हम उसको प्राइम कहते, अगर दो से ज्यादा होते तो हम कंपोजिट कहते। पर सर ये एक ऐसा नंबर है दुनिया में जिसके ना तो दो फैक्टर हैं ना दो से ज्यादा हैं, इसका एक ही फैक्टर है, इसीलिए इसको हम कहते हैं ना तो ये प्राइम नंबर है ना तो ये कंपोजिट नंबर है, नीदर प्राइम नॉर कंपोजिट। क्या इतनी बात कवर हुई आपकी? चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। हमने कंपोजिट समझा, हमने ये समझा, ठीक है। अब हम लोग समझेंगे what is prime factor.
तो हेडिंग डालेंगे what is prime what is prime factor ठीक है, हमने पहले फैक्टर समझा, फिर हमने प्राइम समझा, अब हम प्राइम फैक्टर समझेंगे। तो जैसा कि हमने सबसे पहला नंबर लिया था पंद्रह, ठीक है तो हमने पंद्रह के फैक्टर किए थे। पंद्रह के फैक्टर क्या होते हैं? Factor of fifteen factor of fifteen पंद्रह के क्या फैक्टर होते हैं सर? एक, तीन, पाँच और पंद्रह। इन पाँचों फैक्टर में, इन चारों फैक्टर में आप देखेंगे कि ये दोनों फैक्टर जो हैं, ये प्राइम फैक्टर है। बोलो हाँ या ना। सर, ये वाला जो फैक्टर है, ये कंपोजिट है है ना? ये किससे किससे डिवाइड होता है? सर, ये एक से डिवाइड होता है, तीन से भी डिवाइड होता है, पाँच से भी डिवाइड होता है, पंद्रह से भी डिवाइड होता है। मतलब फिफ्टीन के मोर देन टू फैक्टर होते हैं। पर ये दो नंबर ऐसे हैं जिसके केवल दो ही फैक्टर होते हैं। इनको या तो भगवान हरा सकता है या तो ये खुद हार मान ले। और एक एक ना तो प्राइम होता है, ना तो कंपोजिट होता है। एक जो है वो नीदर प्राइम, ना तो वो प्राइम है, नीदर कंपोजिट, ना तो वो कंपोजिट है। क्या इतनी बात समझ में आई? अगर हमसे कोई सवाल पूछ ले कि हमें केवल क्या चाहिए, प्राइम फैक्टर ही चाहिए, ये सारे फैक्टर हैं, टोटल फैक्टर हैं, पर हमें केवल यही चाहिए, तो हम लोग प्राइम फैक्टर निकालने का एक मेथड होता है, ध्यान देना, टू फाइंड, या हम लिख सकते हैं मेथड, एक मेथड होता है, method to find prime factor. जब भी हमें प्राइम फैक्टर निकालना हो, जब भी हमें प्राइम फैक्टर निकालना हो तो हम लोग ऐसे फैक्टर निकाल के उसमें प्राइम ढूंढेंगे नहीं, ऐसा नहीं करना है। हम डायरेक्टली प्राइम निकाल सकते हैं और डायरेक्टली प्राइम निकालने का जो मेथड है वो क्या है, इस टाइप से आप चीजों को लिख सकते हो, ठीक है, इस टाइप से आप चीजों को लिख सकते हो। डायरेक्टली आपको अगर प्राइम नंबर निकालना है तो जैसे हमें पंद्रह का प्राइम फैक्टर निकालना है, पंद्रह किससे डिवाइड होगा, थ्री से फाइव टाइम, फाइव से अगेन वन टाइम। इसका मतलब जो फिफ्टीन था उसके जो प्राइम फैक्टर है वो थ्री है एंड फाइव है, और हमने फिफ्टीन को उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस कर दिया। तो इसी को हम कहते हैं किसी नंबर को, किसी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर के, उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस करना, ठीक है। तो हमने ये क्या कर दिया सर, हमने ये कर दिया है किसी नंबर को express into, express into, express into product of, product of prime factors, prime factors. किसी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में लिखना। देखिए ये दोनों जो है प्राइम फैक्टर हैं और ये है प्रोडक्ट, इसको बोलते हैं प्रोडक्ट, इसको क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट, ये है प्रोडक्ट। तो हमने किसी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस कर दिया। बोलो हाँ या ना, क्या कोई डाउट? अब हम लोग सीधे सीधे बढ़ते हैं हमारी एक्सरसाइज की तरफ। और जब आप एक्सरसाइज 10th की जो है एक्सरसाइज 1.1 देखोगे ना बेटा, सबसे पहला सवाल एक्सरसाइज 1.1, तो एक्सरसाइज 1.1 में सबसे पहला सवाल ही आपके पास है कि भाई एक्सप्रेस करो, क्या करो, express each number, express each number in the product of, in the form of product of their prime factor. ठीक है, तो क्या कहता है वो, express, express each numbers, express each numbers as a, as a product of, as a product of, as a product of their prime factors. अब हम यहाँ एक नंबर ले रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि हम कैसे किसी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में ब्रेक कर सकते हैं। जैसे मान लो 140 है, हमने यहाँ पर लिखा साहब सॉल्यूशन। अब हम सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं। जब आप सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे साहब गिवन। नोट्स में बिल्कुल आप ऐसा लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, गिवन। गिवन नंबर क्या है जरा बताओ सर, हमें गिवन नंबर जो है वो क्या है, हम लिखेंगे गिवन नंबर, गिवन नंबर। तो हमें जो नंबर गिवन है वो है 140, और इसी 140 को हमें प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में ब्रेक करके लिखना है, टुकड़े टुकड़े कर डालना है इसके। तो टुकड़े टुकड़े करने का मेथड क्या है सर, टुकड़े टुकड़े करने का जो मेथड है वो ये रहा। हम 140 को, हम लोग 140 को इस टाइप से टुकड़े करेंगे, ठीक है, 140 के इस टाइप से हम लोग क्या करेंगे, टुकड़े करेंगे। चलो, तो ये लिखा हमने 140। सोचो अगर मैं इसको 2 से डिवाइड करूँगा तो तुम्हें लगता है 70 आएगा, अगेन 2 से डिवाइड करेंगे तो लगता है 35 आएगा, अगेन हम 5 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा, और अगेन हम 7 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। इसका मतलब हम 140 को लिख सकते हैं साहब, 140 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 टू दी पावर 2, 2 की पावर 2 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 7, तो हम लिख सकते हैं 2 की पावर 2 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 7। यही हो गया आपका आंसर। एक्सप्रेस कर दिया हमने, हमने एक नंबर को उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस कर दिया, एक नंबर को उसके प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के रूप में एक्सप्रेस कर दिया। यही हमारा पहला सवाल था, यही हमारा सवाल था कि किसी भी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर में प्रोडक्ट में एक्सप्रेस करना है, जो कि हमने कर दिया। अब आपका काम है भैया कि ऐसे और भी सवाल हैं आपके पास बुक में, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, वो सारों के सारे सवाल आप खुद करोगे और ट्राई करके देखोगे। अगर नहीं आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिखना सर हमें ये वाला क्वेश्चन नहीं आया। हाँ, बात ध्यान रहे आपको कम से कम 30 तक के पहाड़े याद होना चाहिए, क्योंकि ये जो सवाल था ये सिंपल सा था। यहाँ पर 2 का टेबल जा रहा है, फिर 2 का जा रहा है, फिर 7 का जा रहा है, फिर 3 का जा रहा है, तो यहाँ पर ये बात है। पर कभी कभार क्या होगा, किसी नंबर में 17 का टेबल जाएगा, किसी में 23 का जाएगा, किसी में 29 का जाएगा, तो कम से कम 30 तक के टेबल आपको याद होने चाहिए अगर आपको आपकी class का टॉपर बनना है तो। अगर आपको आपकी class का टॉपर बनना है तो कम से कम आपको 30 तक के पहाड़े याद होना चाहिए।
बरोबर है। अगर आप तीस तक के पहाड़े याद कर लेते हैं तो आपके लिए कैलकुलेशन की जो चीजें हैं वो बहुत ही आसान हो जानी है, बरोबर है। चलिए, उम्मीद है आपको ये चीज समझ आई होगी। अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और आगे चीजों को डिस्कस करने चल रहे हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा एलसीएम और एचसीएफ। उम्मीद है एक्सरसाइज 1.1 का पहला सवाल आपको क्लियर हो गया हो गया। अब हम बढ़ रहे हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ, एक्सरसाइज 1.1 क्वेश्चन नंबर सेकंड। वहां पर हमें करना है एलसीएम और एचसीएफ, और वो एलसीएम एचसीएफ में सिखा रहा हूं आपको अगले वीडियो में, class नंबर टू में। class वन हमारी कंप्लीट, पहला क्वेश्चन कंप्लीट। सेकंड class आप अटेंड करें, उसमें हम एलसीएम और एचसीएफ को समझ रहे होंगे, जिससे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कवर हो रहे होंगे। चलिए वीडियो अगला देखें। Thank you.